Hi friends, welcome back my YouTube channel. Chandigarh airport Shaheed Azam Bhagat Singh के नाम से जाना जाएगा। वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण ने कहा कि आज़ादी के अमृत महोत्सव के मौके पर एयरपोर्ट का नाम बदलकर शहीद आजम भगत सिंह के लिए वह प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी की आभारी हैं। पीएम नरेंद्र मोदी की घोषणा के बाद 28 सितंबर को चंडीगढ़ अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे चंडीगढ़ इंटरनेशनल एयरपोर्ट का नाम बदलकर शहीद भगत सिंह इंटरनेशनल एयरपोर्ट कर दिया गया। Chandigarh इंटरनेशनल एयरपोर्ट स्वतंत्रता सेनानी शहीद भगत सिंह की 115वीं जयंती के अवसर पर चंडीगढ़ हवाई अड्डे चंडीगढ़ एयरपोर्ट का नाम बदला गया। इस एयरपोर्ट को अब शहीद भगत सिंह इंटरनेशनल एयरपोर्ट के नाम से जाना जाएगा। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने इस एयरपोर्ट के नाम बदलने की घोषणा मन की बात कार्यक्रम में की थी। इसके बाद 28 सितंबर को शहीद भगत सिंह की 115वीं जयंती के मौके पर हुए इस समारोह में इसका नाम बदला गया। इस समारोह में वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण मुख्य अतिथि के रूप में थीं और उन्होंने ही आधिकारिक तौर पर हवाई अड्डे का नामकरण किया। इस कार्यक्रम में पंजाब और हरियाणा के राज्यपाल बनवारी लाल पुरोहित और बंडारू दत्तात्रेय के अलावा पंजाब के मुख्यमंत्री भगवंत मान, हरियाणा के उप मुख्यमंत्री दुष्यंत चौटाला और हरियाणा के गृह मंत्री अनिल विज भी मौजूद थे। केंद्रीय नागरिक उड्डयन राज्य मंत्री जनरल वीके सिंह सेवानिवृत्त और हवाई अड्डे के मुख्य कार्यकारी अधिकारी राकेश रंजन सहाय भी मौजूद रहे। इस कार्यक्रम में बोलते हुए केंद्रीय वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण ने कहा कि वह यहां आकर सम्मानित महसूस कर रही हैं। इस दौरान उन्होंने हवाई अड्डे का नाम बदलने का फैसला करने के लिए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी को धन्यवाद दिया। इसके अलावा उन्होंने कहा कि हम भाग्यशाली हैं कि हम कम से कम महान बलिदान को याद करने में खुद को समर्पित करने में सक्षम हैं। वहीं वित्त मंत्री सीतारमण ने कहा कि वह आभारी हैं कि पंजाब और हरियाणा सरकार इस नाम परिवर्तन को लेकर एक साथ आई। हमें दो हज़ार सैंतालीस तक एक विकसित देश के रूप में जाना जाना चाहिए। इसके साथ ही पंजाब के सीएम मान ने भी भगत सिंह के बाद एयरपोर्ट का नाम बदलने के लिए पीएम मोदी को धन्यवाद दिया। उन्होंने कहा कि एयरपोर्ट का नाम भगत सिंह के नाम पर रखने की लंबे समय से मांग की जा रही थी। आपको मेरा वीडियो कैसा लगा आप मुझे कमेंट्स में बताइए और प्लीज़ मेरे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, जिससे कि मैं भी आपके लिए और भी ऐसे ही करंट अफेयर्स की वीडियोस लाती रहूँ। Thank you.